दोस्तों नॉर्मल डिलीवर के वे कौन से लक्षण और सिंटम्स होते हैं जिन्ने महिला जान ले तो उसके लिए बहुत ही आसान हो जाता है यह समझना कि शेशू के जन्म कसम में निकाट आ गये हैं तो वीडियो को जरूर देखे बिना स्किप के एंड तक दोस्तों गर्भा संकित यह होता है कि बच्चा इस दौरान पेट से किसकर नीचे की और पूरी तरीके से सिमट कर रह जाता है और आपको यह पेट के नीचे के हिस्से में भारीपन लिएवे महसूस होता है तो समझ लीचिए कि डिलीवरी का टाइम नजदिक आ गया है दूसरी बात यदि यानि कि योनी से शाव तीजी से होने लगता है और ये शाव सफेद या पीले रंका दिखाई देनी लगता है तो बहुत अदिक शाव होने पर भी समझ लीजिए कि डिलीवरी का समय नजदिक आ गया है चौती बात अगर आपको इस आखरी दर में कुछ-कुछ अंतराल में यानि कि आदे से लेके एक घंटे के बीच में दर्द महसूस होने लगे इस दर्द को आप ऐसे महसूस करेंगी जैसे आपको पीरेट्स आने का जो दर्द होता है उस तरीके से अगर आप इसे फिल करती है जो कि पेट से लेकर कमर और कमर के निचले हिस्ट से यानि कि पेड नॉर्मल डिलीवरी के निकट आने का तो तुरंत आपको डॉक्टर से संपर्प करना चाहिए। छटवे बात योनी से रक्त का स्रावित होना भी इसका एक मुख्य लक्षन होता है। इसमें होता क्या है कि जो सिशु का सिर है वो श्रोनी गोहा तक आ चुका होता है जिसके का चाहिए कि डिलीवरी का समय निकट आ गया है साथ ही महिला को उठने बैटने में अधिक दिकत होना महसूस हो तो भी समझ लिजे कि डिलीवरी का समय नजदिक आ गया है। इसके साथ ही अगर महिला के इस्तनों में बहुत तेज डर्द होने लगे, पेक में मरोड उठे, ही जलन महसूस हो तो ये सभी नवर्मल डिलीवरी होने के लक्षन होते हैं जिनसे महिला को समझ में आ जाना चाहिए कि डिलीवरी का समय नजदिक आ गया है। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और हाँ अ